मामे जी मामे जी वो आपने हींके डिबी ताहां रखी है मुझे किचिन में कहीं नहीं मिल रही है अर्यो इकने सारी साड़ियां क्यों आपने बेट पर फेक रखी है रानी पिछले हफ्ते परी को देखने जब लड़के वाले आये थे तब उसने साड़ी पहने थी बहुत प्यारी लग रही थी वो हाँ तो मैंने सोचा उसे कोई अच्छी सी साड़ी दे दे थी बुझा रही है ना बिचारी हाँ ममजी पता है मैं और पिवेक भी सोच रहे थे कि कुछ अच्छा सा गिफ्ट करें बरी को यह परिणाम रानी यह यह साड़ी कैसी लगेगी ममजी यह साड़ी यह तो आपके फेवर्ट साड़ी है उस पर जज़ेगी या नहीं लेकिन ममजी यह साड़ी रानी अगर हमें कोई चीज नहीं चाहिए या हमारे पसंद की नहीं है तो अगर हम किसी को दे दे ते तो उसका कोई मतलब नहीं है मतलब तो तब बनता है जब हम अपनी जान से प्यारी कोई चीज उसे दे दे जिसकी हमारे दिल में खास जगे है जे योगी ये ये देख ये साड़ी परिपे अच्छी लगेगी न मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये उचानक पर इने जाने का फैसला कैसे ले लिया बाबजी सब कुछ अच्छा कासा चल रहा था पर ये फैसला नहीं के ज़रूवाती क्या थी क्यों योगी हम उसे रोक भी तो नहीं सकते उसके माबाव उससे ले जा रहे है हाँ पर हमारी कुछ यादे जरूर उसके साथ हम बेच सकते है रानी पर यह अस्पदाल से आएगी ना तूसे यह साड़ी दे देना मामे जी मुझसे नहीं हो पाएगा क्योंगे तू परी को यह साड़ी देते ना जाके योगी योगी अरे ऐसे कैसे गिर गया उच्चा उच्चा अरे लगी दो नहीं तुम दोनों को ठीक है कुछ सो आई मा रानी चल मा बला रही है ठीक है ना दू मुझे तू से बात करनी है यह पाद में कर ले ना पहले मुझे बात तो कर बात कर ले मुझे बात कर ले मुझे देख तो मेरी गरफ फाइन तुझे मेरे साथ बात में करनी है ना मत कर अभी थेले पाउनेग बरने वाली पाण में जातू डाड यह क्या था लास्ट ओवर्स चल रहे है पिटा लास्ट ओवर्स शक्के नहीं मारे ना तुझे मार जाएंगे अब लेकिन डाड ऐसे डारेक धंकी नहीं देनी चाहिए थी अरे बहुत उंची आवाज में बात कर रहा था है यह शर्मा आज मैंने से दिखा दिया कि उसकी मेरे सामने अवकात क्या है और तुझ धर मत यह शर्मा को तो मैं देख लूँगा कुछ नहीं का सकता तेरे यह ससर सारे पत्ते अब हमारे आथ में नहीं डाड ही सब फेरी इंफ्लुएंशल मैं डाड आड अब कलत आदमी से पंगा ले जिस दिन तेरे रिष्टे की बात की थी शर्मा की बेटी के सार्व अब टाइम आ गया बहार निकलने का तो आफिस में सेटल हो गया है तेरी नौकी पकी हो गई है बस मेरा काम हो गया और तुझ शर्मा की चिंता मत था हर आदमी जिना बेटा एक कमजोरी होती है और इस शर्मा की कमजोरी को मैं बखो भी जानता हूं तु दो बस दो तीन टेंडर और लिया अपनी कमपनी के फेवर में जैसे हाईवे कर टेंडर लाया है पर एक बात का ध्यान रखना ते शर्मा को ये बात कभी पता नहीं चलनी चाहिए कि वो कमपनी ज हमारी है राइट क्या हो कुछ से ठीक नहीं की तो ने उल्टा तोड़ भी कुछ सी बाद में क्यों अभी चलना और जोर से मार्धा तोड़ी नहीं तो परी को तरी बात समझ में नहीं आए कि ऐसे क्या देख रहा है अच्छा परी नहीं है बीच में तो फिर जब तुब खुरसी पर हतोरा मार रहा था तो चोट उसे क्यों लग रही थी तुझो मेरी बात समझ में नहीं आ रही है? फिर से बताती हूं, जब तू कुर्सी पर हतोड़ा मार रहा था, तो दल्थ उसे क्यों हो रहा था? चोट उसे क्यों लग रही थी? परी को! पता है? जब मुझे वो तेरे भईया को प्यार हुआ था ना, तो आम एक दूसरे को बोल ही नहीं पाये थे, महीन होता है, होता है, सबके साथ होता है तहीं तो बताने की कोशिश कर रहे हूँ, कि प्यार की शुरुवात ऐसे ही होती है समझ ही नहीं आता कैसे बोले, लेकिन मेरे भाई, यहाँ टाइम नहीं है, वो चली जाएगी इधर देख, विवेग भी नहीं बोल पाया था मुझसे, लेकिन पर जब इसे पता चलाना कि मेरे रिष्टा कहीं और होने वाला है, तो फॉरन कॉलेज की कॉरिडोर में आके पकड़के सबके सामने I love you बोला था उसमें मुझसे I swear, सारे students clap करे थे तेरे भाया के लिए सच सच जानना चाते हूं मैं योगी काफे दिनों से नोट कर रही हूं, यह चल क्या राए तुम बनों के बीच में मैं सर्फ यह जानना चाते हूं कि तू परी से भाग क्यो रहा है योगी, जैसे मेरे बताया बिना, तूने मेरा अतीत समझ लिया था न मैसे ही तेरे बताया बिना, मैं तेरा आज समझ गए कि तेरे दिल में क्या चल रहा है और जूट तो मजसे बोलना मत, परना मारूंगी मैं परी से बात क्यों नहीं कर रहा है हातों, उसके मम्मी पापा है, उसका घर है वहाँ, अगर जा रही है तो गलत क्या कर रही है वह तो मुझे भी डिक चुका है कि उसे तेरे लिए फीलिंग्स, लेकिन तेरा क्या है तो क्यों इतना भाव खा रहा है, तो चाहता है ना उसे तो उसे रुखने की वज़ा तो दे योगी मारूं ये बगड़के, क्या I am not sure, प्यार है तुझे परी से, उसमें इतना क्या सोचना है योगी, जब प्यार होता है ना, तो दिल गुपारा बनके सीने से बाहर निकल जाता है खुद को देख ज़रा, कल से ना ढंग से खाना खाया है ना पानी पिया है, दुकान से आदे दिन में घर पे आजाता है, अपने कमरे में अकेले बैठा रहता है लड़कों में ये प्रेग्नेंसी वाली निशानी नहीं होती है, ये प्यार की निशानी है देवर जी तू ना वो पुर्सी छोड़ और पहले अपने दिमाग पर हतोड़ा माँ ए ये मेरे भाई, तुझे ना प्यार हो गया है परी से और अब अपने प्यार को दबाखे अपनी और परी की खुशी मत छीन प्राब्लम क्या है? मैं जानती हूँ कि कोई प्राब्लम नहीं है तो बस ये विश्वास नहीं कर पा रहा है कि परी तुझसे प्यार करती है वो तुझसे प्यार करती है योगी जा, जाके उससे बात कर, अब ही येस मोब मैंने हॉस्पिटल मैनेजमेंट से बात कर लिया है अमें रिक्वेस्ट पीपर डाल दिया है मैंने, आप लोग वापस कर बार रहे हूँ नहीं नहीं, जादा पैकिंग नहीं है माँ या, I'm all set to go with you मॉम मैं आपको थोड़ी दिर वाग कॉल करती हूँ क्या वैसे गुस्से में क्यों है? मां तो तुझे क्या है? मैं जा रही हूँ सुन लिया, अब जा मुझ तो ऐसे रहा है, जैसे बड़ी कहरे मेरी तु ऐसे क्यों बहेत कर रहा है, जैसे आज पता चला तुझे नीद खुल गई तेरी? मुझे मेरे सिभाए किसी भी मतलब नहीं है हमारी इसावी, नहीं होगी, तेरी family और मुझे तेरी family की भी फिकर है, मैंना कभी कभी आजाये करूंगी मिलने तुझे किसी की भी फिकर है? मैंनी तुझे I love you क्या बोल दिया? तुम इसके बात करना दख छोड़ दिया क्यों? मेरी क्या गर्दी थी? अपने फीलिंग्स बताना कोई जुर्म है क्या? बात क्यों रहे मुझसे? प्यार नहीं है, तो साफ-साफ बॉल दे ना? बात कदम! एसा बार-बार इग्णोर करके मुझे इंसल्ल क्यों कर रहे है मेरी? मेरी फीलिंग्स की? हाँ तो सेंसिटिव नहीं है! दूसरों के फीलिंग्स से बढ़वा है ही नी रजे! रॉक! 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 च्या कर रही? यह तेवर किसको दिखा रहा है? रॉक! रॉक! मैंने कहा ना रॉक! योगे मेरी बात सर्व! मुझे जवाब दे! एसमेरे समाम क्यों भेका? बोलना चाहता क्या है? बोलना! चाहता क्या है तुछ! इसे धकार क्यों दिया? मैं जार यो तो गुस्ता करेगा तुछ! रोकना चाहता है ना मुझे? यही तरीका होता है किसी को रोकने का? और क्यों लुको मैं? बोलना! तु होता कॉन है? बोलना तु! बोलना तु! बोलना तुछ! तुछ से मतलोब? बोलना तु! एसे छोट पहुचाता है हमेशा उदर क्या देखने? इधर देखना? बोलना तुम झाल झाल यहाँ कुछ पूच रहे हो तुझे बॉलना यह तो वही है एंगेजमेंट रहे है ना जो तुन्हें गुसे में फेग दिया था यहाँ कि रहा था यह? क्या सोच रहे तुझे रोके के दिन रोके के दिन मैंने रिंग पहन लिया था तुन्हें मुशे नहीं बोला था तो मैंने यह रिंग तब क्यों पहन? मतलब क्या है थेरा? अरे सीरिसल दिन में एनिधिंग ताइम तब तुम मेरे दिमाग में यह ख्याल भी नहीं था यार I seriously wanted you and Gunjan to be together मैं चाहती थे कि तुम दोनों का relationship successful हो पता नहीं तब ऐसा क्यों लगा अचानल से कि शायद मेरे लिए भी खिसके drink बनी हो की क्या कह रहा है तुम अगर यह रिंग उस दिन मेरे उंगली में रह जाती तो आज कहानी कुछ अलग होती मैं ना कहानी में नहीं सच्चाय में believe करती और सच्चाय तो कुछ और ही है सच्चाय यह है कि आज यह रिंग कुछन के हाथ में नहीं बेलकि तेरे पास है जब मैं यहां तेरे साथ खड़ी हूँ तो क्या बोल रहा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह रिंग मेरे कैसे हो सकेगी यह तो गुछ मैं यही रह जाओ मैं ना जाओ मैं चले गई तो मेरे बिना एक दिन भी तुम मैं इज नहीं कर पाएगा यह दूपर रहा है